नशे में धूत रेलवे गेटमैन ने आमूली विवाद में चलाई गोली युवग घायल जिला चिकित साले भेजा गया खबर सुल्तानपुर से है जहां दिना 30 अकस 2020 को नल पर पानी पीने को लेकर हुए विवाद में नशे में धूत रेलवे गेटमैन ने लाइसेंसी रिवालवर से गोली मारी मामा को खाना पहुचाने जा रही युवग को लगी गोली कूरेभार ठानक शेत्र के परवर की घट में पत पर तैनाथ है वहर रविवार को शराब के नशे में धूत था उसकी और विकास शर्मा पुत्र रामचंदर शर्मा निवासी दूवेपूर ठाना पूरे भार से नल पर पानी पीने को लेकर कहा सुनी हो गई इसी बीच मिर्मल सिंग द्वारा अपनी लाइसेंसी रि जोध्या के हिप पर कमर पर गोली लग गई जो की अपने ननिहाल में आया हुआ था संजे की चीफ फुकार पर तमाम लोगों की भीड़ वहां इकठा हो गई सोचना पर पहुची कूरे भार पुलीस के द्वारा मौके पर जाकर आरोपिन निर्मल सिंग को मै लाइसेंसी रिवालवर सहित गिरपतार किया गया घायल को इलाज ही तु अस्पताल रवाना किया गया घायल की स्थिति सामानने है सीओ कादिपुर में बताया कि छेत्र में शांती वेवस्ता की स्थिति सामानने है एसो कूरे भार मनबो तिवारी द्वारा आवश्यक विधिकार्यवाही की जा रही है जाने लगा गाली लेकर भार में लगा है अब यह बहुत आर लगका है उसी वे भार चोड़ती है मारने वाला कौन था तु पता था यह नोगे गेग्मैन बता लाए यह किया रहा गठने करम से आज परवर क्रासी कोड़े भार खानाम पड़ता है वहां का गेग्मैन है नेरबल कुमार सिक उसका विकास तर्मा का पानी को पीने को लेकर के विगाद हो गया था जिसमें गेटमैन ज़ारा फाइरिंग की गई इसमें संजे मारिया नामा बटी लोगने मामा को खाना देक जा रहाता उसके जांग में गोनी लेगी हुई है मोगे पार कानुंड वेर्फार्फाट चीट है अभी उत को गिरशाय कर लिया गया है और जो मजबूब है उसका जीलाची किस्तारह में रहां चुब रहे खुब रहे हैं इसका लाइसनसी असला क्विविभी कोई या थ लाइसनसी में कॉनी तर रिवालवर या क्या करते हैं...